जड़ी बूटियों के संदर्भ में आज हम आपके लिए एक और औषधीय गुणों से भरपूर, जो हमारे देश में प्रायः सर्वत्र जो पौधा मिलता है, परंतु जिसका वर्णन AYURVEda में आदिकाल से ही मिलता है, हमारे वेदों में, हमारे शास्त्रों में और पुराण ग्रंथों में जिसका बहुत वर्णन है, जिन औषधियों का कायाकल्प के लिए वर्णन है, जो औषधियाँ शरीर को निरोग करने के लिए या असाध्य रोगों के लिए जिनका वर्णन है, उसमें से इस पौधे का भी वर्णन है, जो आप मेरे सामने और मेरे हाथ में और चारों तरफ आप जो देख रहे हैं, यह वह पौधा है। इसको हम बोलते हैं अपामार्ग, इसको चिरचिटा भी बोलते हैं, एकायरेंथस एस्फरा यह इसका बॉटनिकल नाम है। इसको संस्कृत में दूरग्राह कहते हैं, दूरग्राही भी, दुगृहा भी कहते हैं इसको। ये औषधि शरीर के बहुत सारे रोगों को दूर करने में सक्षम है। साथ ही ये कुछ चमत्कारिक गुणों से भी इसकी जो AYURVEda के जानकार लोग हैं बहुत प्रशंसा करते हैं। बहुत सारे ऐसे इसके चमत्कारिक गुण हैं, जिस गुण के संदर्भ में हमारे AYURVEda आचार्यों ने, जड़ी बूटियों के जानकार लोगों ने बहुत सारे काम भी किया है। तो ये पौधा इसमें आप देख रहे हैं, ये थोड़ा हरा वाला पौधा है। इसमें एक और पौधा होता है जिसकी डंडी थोड़ी सी लाल होती है। तो दो तरह की, हरी डंडी और लाल डंडी की, दो तरह की यह अपामार्ग चिरचिटा के पौधे पूरे देश में, वो चाहे दक्षिण BHARAT का सुदूर प्रांत हो या कोई भी जंगल का आदिवासी क्षेत्र हो या हिमालय क्षेत्र में, हमने तो यहाँ तक देखा गंगोत्री यानी कि 8-10 हजार की हाइट तक भी यह पौधा मिलता है। हालांकि स्थान की भिन्नता की वजह से इसका जो बाह्य क्षुप है, स्वरूप है, वो थोड़ा सा बदल जाता है। सामान्य खेत में, खलिहान में और घर के आसपास जहाँ प्लॉट खाली है वहाँ पर मिलता है। ये सीजनल पौधा है। वर्षा ऋतु में लगभग यह पैदा होने लगता है और वर्षा ऋतु के बाद में अक्टूबर माह तक लगभग यह इस तरह से पौधे के रूप में, बीज के रूप में यह उपलब्ध होता है। उसके बाद में फिर ये पौधा सूख जाता है।
तो आइए हम कुछ इस पौधों के जो विशिष्ट गुण हैं उन गुणों की चर्चा करते हैं। शुरू करते हैं। इसका मुख्य जो गुण है वह है दंत रोगों के लिए। आज दुनिया के अंदर जितनी भी आबादी है, उस विशाल आबादी में जो बहुत बड़ी समस्या है वह है दांतों की समस्या। हालांकि आदमी जब तक बिल्कुल दर्द ना हो जाए, जाड़ बिल्कुल खोखले ना हो जाए, जब तक सहन हो रहा है वो चिकित्सक के पास जाने से कतराता है, वह ठीक नहीं है। परंतु सबसे अच्छा तो ये रहेगा हम यदि जड़ी बूटियों का प्रयोग करके यदि दंत रोगों से बच सकें तो इससे और अच्छी और सुंदर क्या बात हो सकती है। दांत की किसी भी तरह की परेशानी हो, चाहे वो आपके मसूड़े फूले हुए हों, चाहे वो आपके दांतों में कैविटी बन गई हो, खालीपन हो, या किसी भी तरह का मुख का इन्फेक्शन हो, यह अपमार्ग आपके लिए अमृत है, रामबाण है। ताज़ा मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, और यदि नहीं मिले तो आप इसको रात को एक को भिगो दें, सुबह इसी का दातुन करें। बहुत ही लाभकारी है, बहुत ही गुणकारी है। दुनिया के अंदर मैं समझता हूँ कि दांतों के लिए बहुत सारी औषधियाँ हो सकती हैं, परंतु सारी औषधियाँ इस अपमार्ग से कम हैं। यदि जहाँ अपमार्ग मिल जाए, छत्तीसगढ़ के आदिवासी क्षेत्रों में मैंने देखा है कि वहाँ पर हमारे परिचित कुछ लोगों में भी एक श्रद्धेय स्वामी जी महाराज हैं जो गंगोत्री में रहते हैं, तो वो उनकी माता जी बहुत वृद्धा, 80-90 वर्ष की आयु, मैंने देखा कि उनके सारे दांत और जाड़ ज्यों के त्यों मजबूत जैसे जवानी में एक आदमी के होते हैं। मैंने पूछा कि माताजी आप क्या करते हैं, तो माताजी ने मुझे दिखाया, इसमें से आपने देखा होगा इस तरह के ये कांड हैं, ये बीच में से ये टूट जाते हैं, जैसे आप देख रहे हैं मेरे हाथ में, ये इस तरह से हम तोड़ सकते हैं। एक एक कांड को हम तोड़ करके अलग अलग कर सकते हैं। जैसे आप ये देख रहे हैं, ये आराम से टूट जाता है बीच में से, फिर ये आराम से टूट जाता है, इस तरह से कांड टूट जाता है। इसमें से जो छोटी सी मोटी कांड है, ये आप थोड़ी मोटी वाली ये ले लें, इतनी बड़ी, यदि ये सीजनल है तो इतने इतने टुकड़ों को बीच में से तोड़ करके आप इसको रख सकते हैं, क्योंकि ये ताज़ा पौधा तो ये सीजनल है, तो इसीलिए बिना सीजन के मैंने देखा कि माता जी ने सूखे हुए बहुत सारे इसके अपमार्ग के इस डंडियों के उन्होंने छोटी छोटी गठरी सी बना करके रखी हुई है। माता कहने लगी रात को एक को भिगो देती हूँ, सुबह इसी का मैं दातुन करती हूँ। ताज़ा मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है, और यदि नहीं मिले तो आप इसको ला करके रखें, सूखने के बाद में भी दातून के रूप में आप इसका प्रयोग करिए। वास्तव में ये मुख रोगों के लिए और आपके मसूड़ों के लिए और दांतों के लिए एक अमृत है और एक अनुभूत प्रयोग है। मैंने हजारों उन आदिवासी भाई बहनों को, ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को देखा है। और इसमें भी यदि भयानक पायरिया की शिकायत है, मुख में या दांत में जाड़ में दर्द है, तो इसकी जड़ हालांकि जैसे कि मैंने कहा आपको सीजन में ये पौधा मिल पाएगा, तो इस पौधे के जड़ को आप ले लें, ले करके फिर आप इसकी जड़ में से, जैसे इसके ऊपर तक आप ले सकते हैं, इसको आप तोड़ करके इस जड़ से फिर आप दातून करें। तो ये दांतों के लिए, दंत रोगों के लिए एक अनुभूत और एक वर्षों से हमारे आदिवासी क्षेत्रों में, हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में, हमारे भाइयों में और यहाँ तक कि वैष्णव संप्रदाय में भी इसको बहुत पवित्र माना जाता है। कई लोग तो इसका नाम ही दातून के नाम से भी ये जाना जाता है। कई क्षेत्रों में इसको दातून के नाम से ही पुकारते हैं। ये इतना प्रसिद्ध हो गया दातून के लिए, आपके दांत को साफ करने के लिए, कि दातून के नाम से ही लोग इसको जानते हैं। तो मैंने आपको अपमार्ग के दांतों के गुणों के संदर्भ में वास्तव में इतना बताया है कि आप इसका प्रयोग करके देखिए तो निश्चित रूप से आपकी जो दांत की समस्या है, दांत की जो बीमारी है, वह ठीक हो जाएगी।